सभी को गुड इवनिंग। और कैसे हो तुम लोग? हाल चाल तो पूछना ही पड़ेगा, क्योंकि जब स्टार्ट हो जाता है तो एक घंटे नॉन स्टॉप गाड़ी चलती है। तो जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था, पहले भी बताया था कि Challenger Series और master series जो अपनी हो चुकी हैं उनको भूल मत जाना, उनके क्वेश्चन बार-बार आपको रिवाइज करना है। जितना इम्पोर्टेंट ये सीरीज़ है उतने इम्पोर्टेंट Challenger Series और master series जो 100 और 70 मैंने कराया है वो है। इसलिए क्वेश्चन को बार-बार रिवाइज करें। ऐसी गलती मत करना कि रिवीजन आप करना छोड़ दें। अगर रिवीजन करना छोड़ दोगे तो लास्ट टोटली आपका होगा। और दूसरी बात, एनसीईआरटी बुक आप ज़रूर तैयार करते रहें। क्वेश्चंस जो कराते हैं वो बार-बार रिवाइज करिए। अगर इतना करोगे तो 360 आउट ऑफ 360 नंबर तुम्हारे मिलेंगे और नीट के अंदर एक अच्छी खासी रैंक भी आपकी होगी। हो सकता है कि आप टॉपर लिस्ट में भी हो और टॉप भी कर सकते हैं अगर ये सारे काम करेंगे तो। इसलिए लग जाइए, जुट जाइए। और दूसरी बात कि जैसा कि तुम्हें मालूम है, ईमानदारी के साथ में सही कितने हुए हैं, गलत कितने हुए हैं, ये काउंटिंग आपको करनी होगी, क्योंकि जब सही एनालिसिस हम तक पहुंचाओगे तो हम तुम्हारे लिए कुछ सोच पाएंगे आगे की प्लानिंग। इसलिए एकदम सही सही आपको बताना है कि कितने सही हैं, कितने गलत हैं, क्योंकि उसी हिसाब से हम अपनी प्लानिंग को सेट करेंगे। और जितने भी लोग चैनल से अटैच हैं, अगर नए कैंडिडेट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन जब स्टार्ट हो जाएंगे तो आपको मौका बिल्कुल नहीं मिलेगा। जैसा कि तुम्हें मालूम है कि जब हम क्वेश्चन कराते हैं बीच में बिल्कुल ब्रेक नहीं लेते हैं और लगातार, क्योंकि 60 क्वेश्चन हमको कराने हैं और नीट के आधार पर क्वेश्चन कराने हैं। जैसे नीट में एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय हमको मिलता है, वही बिल्कुल तरीका हम अपने क्वेश्चनों में भी रखे हैं, वही पैटर्न रखे हैं कि एक मिनट से कम समय हम आपको देते हैं। तुम्हें मालूम है master series जो चलती है पूरी बायो से क्वेश्चन हम उठाते हैं और तुमको मैंने ये भी बताया है कि जो भी आज हम क्वेश्चन करा रहे हैं, थर्टी क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक के हैं, ट्वेंटी क्वेश्चंस पिछले पेपरों से मैंने उठाया है जो आए हुए हैं नीट के अंदर, वहाँ से लिया है, और दस क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस लिया है, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन नीट में मैंने देखा है ऐसे पूछे जाते हैं जो एनसीईआरटी बुक में नहीं दिए। मतलब अब नीट के सिलेबस को हम हंड्रेड परसेंट कवर करते हुए चल रहे हैं और ये फाइनल है, और यही मंज-, यही दोनों सीरीज़ हमको हमारी मंजिल तक पहुंचाएंगी। अगर आप जम करके, जैसे तुम देखते हो, एक मिनट भी हम लेट नहीं करते हैं। तो और Challenger Series तुम्हें मालूम है कि हम चैप्टर वाइज करवा रहे हैं, तो चैप्टर वाइज और पूरी बायो दोनों एक साथ तैयार हो रही हैं। इससे बढ़िया गोल्डन चांस कुछ भी नहीं हो सकता है। कल Challenger Series हुई थी और सभी को हम देते हैं बेस्ट ऑफ लक, और हम चाहेंगे आज गलतियां कम से कम हों और सही सही एनालिसिस हम तक पहुंचाएं क्वेश्चन के लास्ट में। देखते हैं सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक। और आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पहला क्वेश्चन है Ectocarpus polysiphonia kelp are haplontic life cycle है, डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है, या हैप्लोडिप्लॉन्टिक है, या नन ऑफ these है। क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड आंसर सही है और सेकंड आंसर सबसे पहले किसने, किसका आया है? इजाज का आया है, तो ये पॉइंट इजाज के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर आपके लिए angiosperm endosperm is form before fertilization, after fertilization, at the time of fertilization, और फोर्थ है नन ऑफ these. तो क्वेश्चन नंबर दो का सेकंड आंसर सही है और सेकंड आंसर दो का सबसे पहले इजाज का आया है। नहीं, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर दो का मोना नागर का आंसर आया है। वेल डन मोना नागर, ये आंसर तुम्हारे खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए antipodal cells are haploid, diploid, triploid, all of the above. तो एंटीपोडल सेल कैसी होती हैं? तो क्वेश्चन नंबर तीन का फर्स्ट आंसर सही है, लगभग सबके आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर तीन का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर दिखा लीजिए पूरी ताकत और अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर लीजिए। जिम्नोस्पर्म आर, पहला ऑप्शन है होमोस्पोरस, दूसरा है हेट्रोस्पोरस, तीसरा बोथ, चौथा नन ऑफ these. तो जिम्नोस्पर्म कैसा है? हेट्रोस्पोरस है। क्वेश्चन नंबर चार का सेकंड आंसर सही है। और सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? इजाज ने दिया है, तो ये पॉइंट इजाज के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन पर आ गया है। Coralloid root found in the, coralloid root किसमें पाई जाती हैं? पहला ऑप्शन है साइकस, दूसरा पाइनस, तीसरा Cedrus, next all of the above. तो कोरोलॉइड रूट साइकस में पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच का फर्स्ट आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर पाँच का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? पाँच का फर्स्ट आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी ने दिया है। और Simran Hairani best of luck, thank you, तुम्हारा खाता खुल चुका है। और सार्थक पाउट तुमने नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर पाँच क्वेश्चन हम चेक किए ले रहे हैं, बस लास्ट बार चेक कर रहे हैं, तुमने नहीं दिया है। सिमरन हैरानी का आंसर है क्वेश्चन नंबर पाँच का फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर छः आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। क्वेश्चन नंबर छः ये है, first time heterospory start from. पहला ऑप्शन है स्लेजनेला, दूसरा ऑप्शन है साल्विनिया, तीसरा ऑप्शन है बोथ, नेक्स्ट ऑप्शन है none of these. Question number छः का थर्ड आंसर सही है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर छः का थर्ड ऑप्शन किसने दिया है? क्वेश्चन नंबर छः का थर्ड ऑप्शन सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है। तो स्नेहल पांडे तुम्हारा खाता खुल चुका है, वेल डन स्नेहल, बहुत अच्छा। क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। First time seed habit start from, सबसे पहले सीड हैबिट कहाँ से स्टार्ट हुई है? पहला ऑप्शन ब्रायोफाइट, दूसरा ऑप्शन टेरिडोफाइट, तीसरा option gymnosperm, next option angiosperm. Question number सात का सेकंड आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर सात का सेकंड आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी ने दिया है, तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर है। एट क्वेश्चन क्या है? इक्विसिटम is, पहला ऑप्शन ब्रायोफाइट, दूसरा टेरिडोफाइट, तीसरा जिम्नोस्पर्म, नेक्स्ट है none of these. Question number eight का सेकंड आंसर सही है। और एट का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। नाइन क्वेश्चन है, pteridophytes are use for medicinal purposes, soil binders, तीसरा है बोथ, नेक्स्ट है none of these. Question number nine का थर्ड आंसर सही है। और थर्ड आंसर क्वेश्चन नंबर नाइन का किसने दिया है? थर्ड आंसर सबसे पहले इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो।
तो नाइन का थर्ड सही है। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस यह है, main plant body of pteridophyte is. Pteridophyte की मेन प्लांट बॉडी कैसी है? गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट, तीसरा both, next none of these. तो सेकंड आंसर सही है। तो दस का सेकंड, दस का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? दस का सेकंड आंसर हर्षिता ने दिया है, नहीं सबसे पहले दिया है। दस का सेकंड आंसर देखना पड़ेगा, सिमरन हैरानी ने दिया है। वेल डन सिमरन हैरानी, तुम्हारे ये खाते में जाएगा पॉइंट सिमरन हैरानी के। क्वेश्चन नंबर अलेवन आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। क्वेश्चन अलेवन है स्पोरोफाइट ऑफ फ्यूनेरिया। पहला ऑप्शन है पैरासाइट, दूसरा है पार्शियल पैरासाइट, तीसरा है टोटल पैरासाइट, नेक्स्ट है एनीथिंग is possible. तो फ्यूनेरिया का स्पोरोफाइट जो होता है वो गैमेटोफाइट के ऊपर पार्शियल पैरासाइट होता है, मतलब फोटोसिंथेसिस द्वारा अपना भोजन स्वयं बना लेता है, लेकिन वाटर और मिनरल गैमेटोफाइट प्लांट से लेता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सेकंड आंसर सही है और ग्यारह का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सिमरन हैरानी ने दिया है। वेल डन सिमरन हैरानी, इसी प्रकार से आगे बढ़ते रहिए और ऊंचाइयां छुए। Question number twelve, in mosses rhizoids are. Moss में राइजोइड्स कैसे होते हैं? पहला ऑप्शन है मल्टीसेलुलर, दूसरा ऑप्शन है ब्रांच, तीसरा है oblique septa are present, next है all of the above. Question number बारह का फोर्थ आंसर सही है। तो फोर्थ आंसर जिन लोगों ने लगाया है क्वेश्चन नंबर बारह का, उनका हंड्रेड परसेंट सही है। और क्वेश्चन नंबर बारह का फोर्थ आंसर प्रांजल सिंह ने लगाया है, तो ये पॉइंट प्रांजल सिंह के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया है। In mosses leaves are arrange. Moss में लीव्स कैसी अरेंज होती हैं? पहला ऑप्शन है अल्टरनेट, दूसरा ऑप्शन अपोजिट, तीसरा option spirally, next option whorl. तो क्वेश्चन नंबर तेरह का थर्ड आंसर सही है, स्पाइरली अरेंज होती हैं। तो देखते हैं सबसे पहले किसने आंसर दिया है तेरह का थर्ड। तेरह का थर्ड सबसे पहले सिमरन हैरानी का आया है। वेल डन सिमरन हैरानी, आज तुम अपने पूरे तूफान पे हो। क्वेश्चन नंबर चौदह आपकी स्क्रीन पर आने वाला है। चौदह ये है गैमी आर, पहला ऑप्शन ग्रीन, दूसरा ऑप्शन मल्टीसेलुलर, तीसरा option asexual buds, next option all of the above. तो देखते हैं चौदह का फोर्थ आंसर सही है और चौदह का फोर्थ ऑप्शन किसने दिया है? चौदह का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले आया है इजाज का। वेल डन इजाज, ये पॉइंट इजाज के खाते में जा रहा है।
बायो की फुल बायो की कंप्लीट प्रैक्टिस आपके सामने हो रही है। क्वेश्चन नंबर 15, जो लोग करना चाहते हैं उसका फायदा उठा लें। In Phaeophyceae food store in the pharma, पहला ऑप्शन है मैनिटॉल, दूसरा ऑप्शन है लेमिनेरियन, तीसरा ऑप्शन है बोथ, नेक्स्ट ऑप्शन है नन ऑफ these. तो 15 का थर्ड आंसर सही है। 15 का थर्ड आंसर सही है। सबसे पहले 15 का थर्ड किसने दिया है? अरफा हसन का आंसर आया है सबसे पहला। वेल डन अरफा हसन, बहुत अच्छी। क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, एक क्वेश्चन के लिए less than 1 minute time according to NEET examination. Question यह है, algin obtain from green algae, brown algae, red algae, all of the above. तो एल्गिन किससे प्राप्त किया जाता है? सेकंड ऑप्शन सही है, ब्राउन एल्गी से प्राप्त किया जाता है। और 16 का सेकंड ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? इजाज का आया है। वेल डन इजाज, ये पॉइंट तुम्हारे खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए 17 क्वेश्चन ये है, height of kelp algae, kelp algae की हाइट कितने मीटर होती है? पहला ऑप्शन है 5 मीटर, दूसरा ऑप्शन 60 मीटर, तीसरा ऑप्शन 75 मीटर्स और नेक्स्ट ऑप्शन है 100 मीटर्स। और 17 का फोर्थ आंसर सही है, कैल्प जो एल्गी है उसकी हाइट 100 मीटर होती है। तो 17 का फोर्थ सबसे पहले किसने दिया है? इजाज का आंसर आया है, ये पॉइंट भी इजाज के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, सोच समझ के आंसर दीजिए और जल्दी दीजिए, एक क्वेश्चन के लिए 1 मिनट से कम समय आपके लिए। कैराजिन ऑब्टेन फ्रॉम, पहला ऑप्शन ग्रीन एल्गी, दूसरा रेड एल्गी, तीसरा ब्राउन एल्गी और next none of these, none of these. 18 का सेकंड आंसर सही है। तो 18 का सेकंड आंसर देखते हैं सबसे पहले किसने दिया है। 18 का सेकंड आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी का आया है और ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। Well done Simran Hairani. Question number 19 आपकी स्क्रीन पर, अगार अगार ऑब्टेन फ्रॉम, पहला ऑप्शन है जिलीडियम, दूसरा ऑप्शन है ग्रेसिलेरिया, तीसरा ऑप्शन है बोथ, नेक्स्ट ऑप्शन है नन ऑफ these. तो अगार अगार किससे प्राप्त किया जाता है? जिलेडियम से भी प्राप्त किया जाता है, ग्रेसिलेरिया से भी प्राप्त किया जाता है, मतलब बोथ आंसर सही है, मतलब थर्ड ऑप्शन सही है। 19 का थर्ड सबसे पहले किसने दिया है ये मुझे देखना पड़ेगा। 19 का थर्ड सबसे पहले इजाज का आया है और ये पॉइंट इजाज के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, Which of the following algae are colonial? कौन सा एल्गी कॉलोनियल है? पहला ऑप्शन है वालवाक्स, दूसरा ऑप्शन है क्लेमाइडोमोनास, तीसरा ऑप्शन है यूलोथ्रिक्स, नेक्स्ट ऑप्शन है फ्यूकस। तो 20 का कौन सा आंसर सही है? फर्स्ट आंसर सही है। वालवाक्स जो होता है कॉलोनियल एल्गी होता है। तो 20 का फर्स्ट सबसे पहले किसने दिया है देखना पड़ेगा। सबसे पहले सिमरन हैरानी का आया है, तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। जैसा कि तुम्हें मालूम है 30 क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक के हैं, 20 क्वेश्चन पिछले पेपरों से लिए गए हैं और 10 क्वेश्चन आउट ऑफ कोर्स से लिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 21 मतलब कंप्लीट नीट को कवर किया गया है। 21 algae can be describe as autotrophic and chemosynthetic. दूसरा ऑप्शन है ऑटोट्रॉपिक एंड फोटोसिंथेटिक, तीसरा ऑप्शन है heterotrophic and chemosynthetic, next option है हेट्रोट्रॉपिक एंड फोटोसिंथेटिक। 21 का सेकंड आंसर सही है। एल्गी कैसे होते हैं? ऑटोट्रॉपिक एंड फोटोसिंथेटिक होते हैं और जिसने भी सेकंड आंसर लगाया है उसका सही है। 21 का सेकंड सबसे पहले किसने लगाया है? सिमरन हैरानी का आया है। सिमरन हैरानी वेल डन, ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन पर, एक quick revision for NCERT book. Question number 22, the giant among the algae are macrocystis, microcystis, macrocystis, Dictyota, Lemnia, Laminaria. कौन सा जेंट एल्गी है? तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 का सेकंड ऑप्शन सही है। मैक्रोसिस्टिस को जेंट एल्गी कहा जाता है। तो सेकंड आंसर सबसे पहले 22 का सेकंड किसने दिया है? 22 का सेकंड सबसे पहले, 22 का सेकंड सबसे पहले दिया है सार्थक ने दिया है 22 का सेकंड, और अब्दुल ने क्वेश्चन नंबर नहीं डाला है इसलिए इनकी बात को हम काउंट नहीं कर रहे हैं। इन्होंने केवल 2 लिख करके छोड़ दिया है। तो 22 का सेकंड आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 23 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, लग जाइए, जुट जाइए, कर लीजिए revision. On germination each zygospore of Spirogyra give rise. इस जाइगोस्पोर के जर्मिनेशन से कितने स्पायरोगायरा के प्लांट बनते हैं? 4 बनते हैं, 3 बनते हैं, 2 बनते हैं, 1 बनता है। तो एक जाइगोस्पोर से केवल एक प्लांट बनता है, 3 नष्ट हो जाते हैं। तो 23 का फोर्थ ऑप्शन सही है। और 23 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? सबसे पहले दिया है इजाज ने। तो ये पॉइंट इजाज के खाते में जा रहा है। मतलब एक जाइगोस्पोर से कितने स्पाइरोगायरा के प्लांट बनते हैं? एक, मतलब बनते चार हैं, चार में से तीन नष्ट हो जाते हैं, केवल एक ही प्लांट आगे सर्वाइव करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 24 क्वेश्चन है इन स्पाइरोगायरा। पहला ऑप्शन है filaments in which lateral conjugation occurs are homothallic. दूसरा ऑप्शन है filament in which scalariform conjugation occurs are homothallic. Next option है filament in which lateral conjugation occurs in heterothallic. Next option है asexual reproduction occurs by zoospores. तो फर्स्ट आंसर सही है, लेटरल कॉन्जुगेशन जो होता है वो एक ही फिलामेंट की दो सेल के बीच होता है, तो होमोथैलिक है। तो फर्स्ट आंसर सही है। 24 का फर्स्ट, 24 का फर्स्ट सबसे पहले किसने दिया है? 24 का फर्स्ट सबसे पहले मुझे देखना पड़ेगा, एक मिनट। 24 का फर्स्ट सबसे पहले मोना नागर ने दिया है, तो ये पॉइंट मोना नागर के खाते में जा रहा है, गलतियां मत करिए। तो क्वेश्चन नंबर 25 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है और 25 क्वेश्चन का क्वेश्चन क्या है? 25, fungal cell wall is composed of. पहला ऑप्शन है काइटिन, दूसरा है काइटिन एंड सेलुलोज, तीसरा ऑप्शन है हेमीसेलुलोज, चौथा ऑप्शन है सेलुलोज। तो फंगस की सेल वॉल काइटिन की बनी होती है। 25 का फर्स्ट आंसर सही है, fungal cell wall made up of chitin. तो 25 का फर्स्ट सबसे पहले किसने दिया है? सबसे पहले 25 का फर्स्ट शिवांश ने दिया है और ये पॉइंट शिवांश के खाते में जा रहा है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। Question number 26, fungi are always. पहला ऑप्शन है ऑटोट्रॉप्स, दूसरा ऑप्शन है हेटेरोट्रॉप्स, तीसरा ऑप्शन है पैरासाइट, नेक्स्ट ऑप्शन है स्पोरोफाइट्स। तो फंजाई कैसे होते हैं? हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, मतलब 26 का सेकंड आंसर सही है। और 26 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 26 का सेकंड आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी का आया है, तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 27 आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ये दिया गया है severe famine, famine of West Bengal 1942 43 was due to the destruction of rice crop by a fungus called. पहला ऑप्शन है हेलमेंथोस्पोरियम, तीसरा ऑप्शन है पेनिसिलियम, नेक्स्ट ऑप्शन है राइजोपस, नेक्स्ट ऑप्शन है रेक्सिया।
देखते हैं 27 का किसका आंसर सही आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 27 का फर्स्ट आंसर सही है। हेलमेंथोस्पोरियम के कारण बहुत सारा वहाँ की धान की फसल चौपट हो गई थी, तो फर्स्ट आंसर 27 का फर्स्ट आंसर सही है। और 27 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी ने दिया है, तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। वेल डन सिमरन हैरानी, जितनी तारीफ करो उतनी कम। Question number 28, some haploid structure of Rhizopus include the Rhizopus में कौन कौन सी इनमें से दी गई स्ट्रक्चर हैप्लॉइड है? पहला ऑप्शन है माइसीलिया, दूसरा ऑप्शन है स्पो, स्पोरेंजिया, तीसरा ऑप्शन स्पोर्स, नेक्स्ट ऑप्शन है हाइफी जाइगोट स्पोरेंजिया, नेक्स्ट है माइस माइसीली जाइगोस्पोर्स और स्पोर्स, नेक्स्ट ऑप्शन है माइसीलिया जाइगोस्पोर्स एंड सस्पेंसर। इनमें से कौन सी स्ट्रक्चर हैप्लॉइड है? तो माइसीलिया भी हैप्लॉइड होता है, स्पोरेंजिया भी हैप्लॉइड होते हैं और स्पोर्स भी हैप्लॉइड होते हैं। तो 28 का फर्स्ट आंसर सही है। और 28 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? अरफा हसन ने आया है, दिया आंसर, और ये पॉइंट अरफा हसन के खाते में जा रहा है। Well done. और क्वेश्चन नंबर 29 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए, टॉरुला कंडीशन सीन इन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि टारुला कंडीशन किसमें देखी जाती है। पहला ऑप्शन है एग्रीकस, दूसरा ऑप्शन है ईस्ट, तीसरा ऑप्शन है म्यूकर, नेक्स्ट ऑप्शन है पक्सीनिया। देखते हैं टारुला कंडीशन पाई जाती है म्यूकर में। 29 का थर्ड आंसर सही है। और टारुला स्टेज होती क्या है? जब जब स्पोर्स जो होते हैं एक लाइन से अरेंज होते हैं तब उसे टारुला स्टेज कहते हैं। तो थर्ड आंसर सही है, 29 का थर्ड आंसर सही है। और 29 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? लगभग लगभग सबके गलत आए हैं, तो सबसे पहले सही आंसर दिया है थर्ड प्रांजल सिंह ने, तो ये पॉइंट प्रांजल सिंह के खाते में जा रहा है। अच्छा, नीता ने दिया है, अभी देखे ले रहे हैं 28, 28 नीता का आंसर गलत है, 28। अच्छा, 28 नीता का है, एक मिनट एक मिनट, नीता का हम देखे ले रहे हैं 28, एक मिनट, नहीं, नीता का नहीं है, नहीं 28 में देखना है। हाँ ओके, नीता का है, सही बात है, नीता का सही आंसर है ट्वेंटी नाइन, ए, 28 और 29 का थर्ड आंसर सही है, अच्छी बात है, वेल डन। और क्वेश्चन नंबर 30 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए 30 है, which of the following is a good example of heterothallism. Heterothallism का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल कौन सा है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 30 का थर्ड आंसर सही है, म्यूकर और राइजोपस। 30 का थर्ड सबसे पहले किसने लगाया है? क्वेश्चन नंबर 30 का थर्ड स्नेहल पांडे ने लगाया है। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। वेल डन स्नेहल, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 31 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए यह है, generally in laboratory culture of Rhizopus there is no formation of zygospore because there is deficiency of oxygen. दूसरा option there is deficiency of light. तीसरा option due to the absence of plus and minus stain of mycelium. यही सही आंसर है। 31 का थर्ड आंसर सही है। और 31 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? स्नेहल पांडे ने दिया है। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। तो 31 का थर्ड। नेक्स्ट 32 क्वेश्चन, हेट्रोथ, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। हेट्रोथैलिज्म वाज डिस्कवर्ड बाय, पहला ऑप्शन है ब्लैकिसली, दूसरा ऑप्शन है वॉक्समैन, नेक्स्ट ऑप्शन है बेटलर, नेक्स्ट ऑप्शन है एलेक्जोपोलस। तो देखते हैं 32 का, 32 का फर्स्ट आंसर सही है। 32 का फर्स्ट आंसर सही है। ब्लैकिसली ने हेट्रोथैलिज्म नाम दिया था। तो 32 का फर्स्ट सबसे पहले किसने लगाया है? 32 का फर्स्ट सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 33 आपकी स्क्रीन पर यह है, S R Kashyap is famous Indian. S R Kashyap famous Indian है। पहला ऑप्शन है ब्रायोलॉजिस्ट, दूसरा ऑप्शन है टेरिडोलॉजिस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है माइकोलॉजिस्ट, नेक्स्ट ऑप्शन है फाइकोलॉजिस्ट। तो 33 का फर्स्ट ऑप्शन सही है, मतलब S R Kashyap famous Indian bryologist हैं। तो 33 का फर्स्ट ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? और सबसे पहले दिया है 33 का फर्स्ट, अ, सार्थक ने दिया है। वेरी गुड सार्थक, जितनी तारीफ करो उतनी कम। ये पॉइंट तुम्हारे खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 34 आपकी स्क्रीन पर बहुत जल्दी आ रहा है।
The two layer of teeth in the peristome teeth of moss are. Moss में दो लेयर पेरिस्टोम टीथ की होती है। पहला ऑप्शन है decorative part functioning like sepals and petal in flower. दूसरा ऑप्शन है parts which help in the discourage of spores only. Third option है part which help in the gradual dispersal of spores. The upper teeth are hygroscopic and open out only in dry weather. The lower ones check sudden. मतलब 34 का थर्ड आंसर सही है। तो 34 का थर्ड आंसर जिन लोगों ने लगाया उनका 100% सही है। इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं है। 34 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने लगाया है? स्नेहल पांडे ने लगाया है। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। जरूर याद रखना इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 35 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। 35 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। 35 क्वेश्चन ये है, sporogenous tissue of moss capsule. Moss के कैप्सूल में स्पोरोजिनस टिश्यू कहाँ से डेवलप होता है? Develop from outermost cells of the endothecium. दूसरा ऑप्शन है develop from entire endothecium. Third option है is an extremely develop sustain. Next option है नन ऑफ these. तो 35 का फर्स्ट आंसर सही है। Sporogenous tissue of a moss capsule develop from outermost cells of the endothecium. तो देखते हैं 35 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने लगाया है। 35 का फर्स्ट आंसर इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो, जितनी तारीफ करें उतना कम, सभी लोग अच्छा कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 36 आपकी स्क्रीन पर आपके सामने। 36 है the unique feature are bryophytes as compare to other plant group is that. पहला ऑप्शन है दे प्रोड्यूस स्पोर्स, दूसरा ऑप्शन है दे लैक वैस्कुलर टिश्यू, तीसरा ऑप्शन है दे लैक रूट और नेक्स्ट ऑप्शन है their sporophyte is attach to the gametophyte. यह यूनिक फीचर है। तो 36 का फोर्थ आंसर सही है। और 36 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? 36 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले प्रांजल का आया है। वेल डन प्रांजल, और ये पॉइंट प्रांजल के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 37 आपकी स्क्रीन पर, और एक नीट का बहुत बढ़िया प्रैक्टिस का प्लेटफॉर्म। 37 है a moss differ from a fern in having.
पहला ऑप्शन है फ्लैजिलेटेड एंथ्रेजॉइड, दूसरा ऑप्शन है आर्चिगोनिया, तीसरा ऑप्शन है हैप्लॉइड स्पोर्स और नेक्स्ट ऑप्शन है डिपेंडेंट स्पोरोफाइट। तो 37 का फोर्थ ऑप्शन सही है। मास में जो स्पोरोफाइट होता है डिपेंडेंट होता है किसके ऊपर? गैमेटोफाइट प्लांट के ऊपर। तो 37 का फोर्थ ऑप्शन सही है और 37 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले स्नेहल पांडे ने दिया है, तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए 38 क्वेश्चंस ये है, in mosses stomata are present on. Moss में स्टोमेटा कहाँ पर पाए जाते हैं? पहला ऑप्शन है लीफ, दूसरा ऑप्शन स्टेम, तीसरा ऑप्शन थीका, नेक्स्ट ऑप्शन एपोफाइसिस। तो 38 का फोर्थ ऑप्शन सही है। 38 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है, तो स्नेहल पांडे के खाते में ये पॉइंट जा रहा है। एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय दिया जा रहा है। 39 question, chloroplast are present in the spores of, किसके स्पोर्स में क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं? पहला ऑप्शन है राइजोपस, दूसरा ऑप्शन है ईस्ट, तीसरा ऑप्शन है ड्रायोपिटेरिस, नेक्स्ट ऑप्शन है फ्यूनेरिया। तो फ्यूनेरिया के स्पोर्स में क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं, मतलब 39 का फोर्थ आंसर सही है। और 39 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है, तो ये पॉइंट शिवांश के खाते में जा रहा है। वेल डन शिवांश, जितनी तारीफ करो उतनी कम। क्वेश्चन नंबर 40, 40 नंबर का क्वेश्चन आ चुका है। Protonema is a stage in the life cycle of, मतलब किसकी लाइफ साइकिल में प्रोटोनिमा स्टेज पाई जाती है? पहला ऑप्शन है ऑल ब्रायोफाइट, दूसरा ऑप्शन है मॉसेस ओनली, तीसरा ऑप्शन है एल्गी, नेक्स्ट ऑप्शन है साइकस। 40 का सेकंड आंसर सही है मॉसेस ओनली, मतलब प्रोटोनिमा स्टेज केवल मॉसेस में मिलती है, तो 40 का सेकंड आंसर सही है। और 40 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 40 का सेकंड आंसर सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है, तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 41 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए 41 क्वेश्चन यह है, सेलेक्ट द रॉन्ग स्टेटमेंट, आपको रॉन्ग स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है। रॉन्ग क्या है? Oomycetes female female gamete is smaller and motile while male gametes is larger and non-motile.
दूसरा option select the wrong statement आपको सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन है ऊमाइसिटीज फीमेल गैमीट स्मॉलर, तो यही गलत बात है। फीमेल गैमीट हमेशा बड़ा होता है, मेल गैमीट हमेशा छोटा होता है। तो 41 का फर्स्ट आंसर सही है, पहली बात गलत लिखी है। तो देखते हैं 41 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है। 41 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्टी टू आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। यह isogamous condition with non flagellated gamete is found in, मतलब आइसोगैमस कंडीशन है और नॉन फ्लैजिलेटेड गैमीट किसमें पाए जाते हैं। तो 42 का फोर्थ आंसर सही है स्पायरोगारा में, मतलब आइसोगैमस गैमीट होते हैं और गैमीट नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं। तो 42 का फोर्थ आंसर सही है। और 42 का फोर्थ आंसर सबसे पहले किसने दिया है? शिवांश ने दिया है। तो ये पॉइंट शिवांश के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 43 आपकी स्क्रीन पर आ गया है। 43 देखिए क्या दिया गया है। Monoecious plant of Chara, monoecious plant of Chara show occurrence of upper antheridium and lower oogonium on the same plant. दूसरा ऑप्शन दिया गया upper oogonium and lower antheridium on the same plant. तीसरा है anthridiophores and archegoniophores on the same plant. Next है stamen and carpel on the same plant. तो 43 का सेकंड आंसर सही है, ऊगोनियम ऊपर होता है, एंथ्रीडियम नीचे होता है। तो 43 का सेकंड देखते हैं सबसे पहले 43 का सेकंड सबसे पहले किसने दिया है। 43 का सेकंड सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है, तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। Well done Snehal. Question number 44 आपकी स्क्रीन पर आ गया है। पूरी ताकत दिखा लीजिए, पूरे प्रयास कर लीजिए। Read the following statement A to E and answer the question which flower them follows them. तो क्या दिया गया है आप देख करके 44 क्वेश्चंस देखिए। 44, 44 का फर्स्ट आंसर सही है। 44 क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर सही है। और फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सिमरन हैरानी ने दिया है। वेरी गुड। तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है और जाना भी चाहिए, बहुत अच्छा कर रही हैं।
और क्वेश्चन नंबर 45 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। तो 44 का फर्स्ट आंसर सही था। Question number 45, syngamy can occurs outside the body of the organism. Mosses है, एल्गी है, फर्न है, फंजाई है। सिनगैमी बॉडी के बाहर किसमें होती है? मतलब सिनगैमी का मतलब फर्टिलाइजेशन होता है। 45 का सेकंड आंसर सही है, एल्गी, सेकंड आंसर सही है। तो 45 का सेकंड सबसे पहले किसने यूज किया है? अरफा हसन का आंसर आया है। ये पॉइंट अरफा हसन के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 46 आपकी स्क्रीन पर आपके सामने। 46 क्वेश्चन ये है, what is common in all the three Funaria, Dryopteris and Ginkgo. तीनों में क्या कॉमन है? प्रेजेंस ऑफ आर्चिगोनिया। दूसरा ऑप्शन है well developed vascular tissue. Next है इंडिपेंडेंट गैमेटोफाइट। नेक्स्ट ऑप्शन है इंडिपेंडेंट स्पोरोफाइट। तो सभी में आर्चिगोनिया पाए जाते हैं, तीनों में आर्चिगोनिया पाए जाते हैं। तो 46 का फर्स्ट आंसर सही है। और 46 का फर्स्ट आंसर सबसे पहले सिमरन हैरानी का आया है। वेल डन सिमरन हैरानी, और ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 47 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 47 क्वेश्चन क्या है? Which one of the following is wrongly matched. आपको गलत ढूंढना है। Spirogyra motile gamete, Sargassum chlorophyll, Basidiomycetes puffball, Nostoc water bloom. तो देखते हैं 47 का किसका आंसर है। 47 का फर्स्ट आंसर सही है। स्पायरोगारा में मोटाइल गैमीट नहीं पाए जाते, नॉन मोटाइल गैमीट पाए जाते हैं। तो स्पायरोगारा का फर्स्ट सही है। तो 47 फर्स्ट आंसर सबसे पहले किसने दिया है? सबसे पहले स्नेहल पांडे ने दिया है। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 48 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। दिखा लीजिए कितनी आपने तैयारी की है, अच्छे से जुट जाइए। एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम समय हम दे रहे हैं। The plant body is thalloid in. प्रश्न आता है थैलोइड क्या होता है? जब plant body root stem leaf में डिवाइड नहीं होती है तो ऐसी प्लांट बॉडी को थैलोइड कहते हैं। पहला ऑप्शन है स्पेगनम, दूसरा ऑप्शन है साल्विनिया, तीसरा ऑप्शन है मार्केंसिया और नेक्स्ट ऑप्शन है फ्यूनेरिया। तो 48 का थर्ड आंसर सही है। मार्केंसिया की प्लांट बॉडी कैसी होती है? थाइलॉइड होती है। थाइलॉइड की मीनिंग फिर से सुन लीजिए, जब प्लांट बॉडी रूट स्टेम और लीफ में डिवाइड नहीं होती है तब उसे क्या कहते हैं? थाइलॉइड कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 आपकी स्क्रीन पर आपके सामने। 49 क्वेश्चन।
देखते हैं which one of the following is common to multicellular fungi, filamentous algae and protonema of mosses. दोनों में कॉमन क्या चीज़ है? Diplontic life cycle, members of kingdom Plantae, third है मोड ऑफ न्यूट्रिशन, नेक्स्ट है मल्टीप्लिकेशन बाय फ्रेगमेंटेशन। 49 का फोर्थ ऑप्शन सही है, सभी में मल्टीप्लिकेशन फ्रेगमेंटेशन के द्वारा होता है। तो देखते हैं 49 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है। 49 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले सेमरा नेहरानी का आया है, तो ये पॉइंट सेमरा नेहरानी के खाते में जा रहा है। वेल डन सेमरा नेहरानी, जितनी तारीफ करो उतनी कम। बहुत अच्छा सभी लोग खेल रहे हो, कोई एक नहीं, सब अच्छा खेल रहे हैं। Question number 50, which one of the following is a correct statement. हमको करेक्ट स्टेटमेंट पहचानना है। Pteridophyte gametophyte has a protonemal and leafy stage. दूसरा ऑप्शन है in gymnosperm female gametophyte is free living. Third option है antheridiophore and archegoniophore are present on pteridophytes. Fourth option है origin of seed habit can be traced in pteridophytes. तो 50 का फोर्थ आंसर सही है। एक बार और करा चुके हैं। सीड हैबिट कहाँ से स्टार्ट हुई है? टेरिडोफाइट से स्टार्ट हुई है। 50 का फोर्थ आंसर सही है। और 50 का फोर्थ आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 50 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले इजाज का आया है। वेल डन इजाज, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर 51 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए आ रहा है। 51 क्वेश्चन ये है, Cycas and Adiantum resemble each other in having. Cycas और एडियंटम एक जैसे दिख होते हैं और कैसे? पहला ऑप्शन है सीड्स दोनों में पाए जाते हैं, दूसरा ऑप्शन है मोटाइल स्पर्म्स पाए जाते हैं, तीसरा ऑप्शन है कैम्बियम पाया जाता है और नेक्स्ट ऑप्शन है वेसल्स पाया जाता है। तो अब 51 का सेकंड आंसर सही है, मोटाइल स्पर्म जो है साइकस में भी पाए जाते हैं और एडियंटम में भी पाए जाते हैं। और यहीं पर एक बात तुमको हम समझाना चाहेंगे कि साइकस के जो स्पर्म होते हैं plant kingdom में सबसे बड़े स्पर्म होते हैं, और साइकस के स्पर्म जो होते हैं मल्टीसीलिएटेड होते हैं और लट्टू के आकार के होते हैं। तो साइकस के स्पर्म लट्टू शेप्ड होते हैं, मल्टीसीलिएट होते हैं and largest sperm in the plant kingdom. Plant kingdom में साइकस के स्पर्म सबसे, हाँ सही बात है, एडियंटम को वॉकिंग फर्न कहा जाता है, ये पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर, तो क्वेश्चन नंबर 51 का सेकंड आंसर सही है। और सबसे पहले 51 का सेकंड आंसर किसने दिया है जरा देखना पड़ेगा। 51 का सेकंड आंसर सबसे पहले स्नेहल पांडे का आया है, तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 52 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 52 क्वेश्चन देखिए, which one of the following pair is wrongly matched, मतलब कौन सा इनमें से रॉन्गली मैच्ड है। पहला ऑप्शन है जिंगो आर्चिगोनिया, दूसरा ऑप्शन है साल्विनिया प्रोथैलस, नेक्स्ट है वायरोइड्स आरएनए, नेक्स्ट है मस्टर्ड सिनर्जिट। तो 52 का सेकंड ऑप्शन गलत है, ये सही मैच नहीं है। कह रहे हैं साल्विनिया प्रोथैलस, साल्विनिया प्रोथैलस नहीं है, एक एक्यूटिक प्लांट है साल्विनिया। 52 का सेकंड आंसर सही है। और 52 का सेकंड आंसर सबसे पहले किसने दिया है मुझे देखना पड़ेगा। 52 का सेकंड आंसर सबसे पहले, सबसे पहले जय ने दिया है। जय, बहुत बहुत स्वागत है Mishra Classes चैनल के ऊपर और आपने सही आंसर दिया है। तो 52 का सेकंड। नेक्स्ट देखा जाए 53 क्वेश्चन आपके लिए आपकी स्क्रीन पर है, ये रहा। Read the following 5 statement A to E and answer as asked next to them. तो देखा जाए क्या है 53 का कौन सा आंसर सही होगा। 53 देखिए भाई, आप सोचिए विचारिए, टाइम लगा लीजिए। 53 क्वेश्चन है, 53 का फोर्थ आंसर सही है, 53 का फोर्थ आंसर सही है। और फोर्थ आंसर सबसे पहले दिया है सपना ने दिया है, तो ये ऑप्शन सपना, ये पॉइंट सपना के खाते में जाएगा। फोर्थ आंसर सही है 53। नेक्स्ट क्वेश्चन 54 क्वेश्चन 54 देखिए।
54, how many organism in the list given below the autotrophs. मतलब जो ये ऑर्गेनिज्म दिए हैं इनमें से कितने जो हैं ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। अब आपको छांटना है कौन कौन से ऑटोट्रॉफ्स हैं। तो देखते हैं किसका आंसर सही आता है। तो इनमें से 54 का थर्ड आंसर सही है। इनमें से 6 ऐसे हैं जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, तो अब 54 का थर्ड आंसर सही है। और 54 का थर्ड आंसर सबसे पहले किसने दिया है? 53 का थर्ड आंसर सबसे पहले दिया है स्नेहल पांडे ने। तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 55 आपकी स्क्रीन पर। 55 देखिए, the gametophyte is not an independent free living generation in. पहला ऑप्शन है पॉलीट्राइकियम, दूसरा ऑप्शन है एडियंटम, तीसरा ऑप्शन है मार-, मार्केंसिया, नेक्स्ट ऑप्शन है पाइनस। किसमें गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट फ्री लिविंग नहीं होता है? तो अब 55 का फोर्थ ऑप्शन सही है, पाइनस आंसर इसका है। तो वेल डन। देखते हैं 55 का फोर्थ ऑप्शन सबसे पहले किसने दिया है। 55 का फोर्थ आंसर सबसे पहले सिमरन हरानी का आया है। सिमरन हरानी वेल डन, बहुत अच्छा कर रही हो। क्वेश्चन नंबर 56 आपकी स्क्रीन पर आपके लिए। 56 क्वेश्चन आपके लिए। ये क्वेश्चन है compared with the gametophyte of the bryophyte, the gametophyte of vascular plant tend to be. मतलब ब्रायोफाइट का गैमेटोफाइट और वैस्कुलर प्लांट के गैमेटोफाइट का कंपेयर किया गया है। तो 56 का कौन सा आंसर सही होगा? फोर्थ आंसर सही है। तो 56 का फोर्थ आंसर सबसे पहले सपना का आया है, तो ये पॉइंट सपना के खाते में जा रहा है। 56 का फोर्थ आंसर सही है। स्मॉलर एंड टू हैव क्या दिया गया? Smaller sex organs. Fourth answer सही है 56 का। नेक्स्ट क्वेश्चन 57 पे आइए। 57 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। आर्चिगोनियोफोर इज प्रेजेंट इन, पहला ऑप्शन है मार्केंसिया, दूसरा ऑप्शन है कारा, तीसरा ऑप्शन है एडियंटम और नेक्स्ट ऑप्शन है फ्यूनेरिया। तो देखते हैं 57, आर्चिगोनियोफोर किसमें पाया जाता है? तो इसका 57 का फर्स्ट आंसर सही है, मार्केंसिया में पाया जाता है। तो जिन लोगों ने फर्स्ट ऑप्शन लगाया है उनका बिल्कुल सही है। और 57 का फर्स्ट सबसे पहले सिमरन हैरानी ने लगाया है, तो ये पॉइंट सिमरन हैरानी के खाते में जा रहे हैं। एक बात फिर एक मिनट के लिए हम विश्राम लेंगे। देखिए, जिन लोगों, जो भी नए लोग हैं चैनल से अटैच हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए। ये बात मैं बार-बार कहता हूँ क्योंकि एक टीचर की शोभा उसके लाइक से होती है, उसको कितने लोग पसंद कर रहे हैं या कितने लोग नहीं पसंद कर रहे हैं। अगर वीडियो मेरा अच्छा लगता है तो आप लाइक कर लीजिए, अदरवाइज डिसलाइक कर दीजिए, क्योंकि अगर आपको लगता है आपके लिए हम काम कर रहे हैं तो आप लाइक करें, और लगता है आपके लिए हम काम नहीं कर रहे हैं तो तुरंत आप डिसलाइक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 57 का फर्स्ट आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर 58, 58 आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, a prokaryotic autotrophic nitrogen fixing symbiont is found in. पहला ऑप्शन दिया है एल्नस, दूसरा ऑप्शन दिया है साइकस, तीसरा ऑप्शन है सिसर, नेक्स्ट ऑप्शन है पाइनस। 58 क्वेश्चन है, 58 देखते हैं 58 का सेकंड आंसर सही है और 58 का सेकंड आंसर सबसे पहले दिया है स्नेहल पांडे ने दिया है, तो ये पॉइंट स्नेहल पांडे के खाते में जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 59 आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। 59 क्वेश्चन बहुत जल्दी आ जाएगा आपकी स्क्रीन पर। ये रहा, Selaginella and Salvinia are considered to represent a significant step toward evolution of seed habit because. तो देखते हैं 59 के आंसर तो आने लगे हैं। फोर्थ आंसर सही है 59 का फोर्थ। सबसे पहले 59 का फोर्थ सार्थक ने दिया है। सार्थक, तुम्हारी जितनी तारीफ करो उतनी कम, ये पॉइंट तुम्हारे खाते में जा रहा है। तो 59 का फोर्थ आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर 60, आज का लास्ट क्वेश्चन 60 क्वेश्चन देखते हैं कौन विजेता है आज का, कौन देता है आंसर सबसे पहले। 60 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Consider the following four statement whether they are correct और रॉन्ग। तो देखते हैं किसका आंसर सही आता है। 60 का सिक्सटी का देखते हैं किसका सही आंसर आता है। सिक्सटी का सेकंड आंसर सही है और सेकंड आंसर सिक्सटी का सबसे पहले किसने दिया है? सिक्सटी का सेकंड आंसर सबसे पहले सपना ने दिया है, तो ये पॉइंट सपना के खाते में जा रहा है। Well done Sapna, last question का आंसर तुमने दिया है और ये पॉइंट तुम्हारे खाते में जा रहा है। और अब बताइए कितने किसके सही हुए हैं, कितने किसके गलत हुए हैं। सही सही जानकारी तुरंत प्रोवाइड करिए जिससे हम नई स्कीम आप लोगों के लिए तैयार कर सकें। सही सही आंकलन, एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम मैंने टाइम दिया आप लोगों को और सभी लोगों ने बहुत अच्छा खेला है, जितनी तारीफ करो उतनी कम। काउंटिंग सही करना, झूठ मत बोलना, क्योंकि कैरियर का सवाल है और उसी हिसाब से हम अपनी प्लानिंग में चेंजिंग लाएं। और वरुण ने कहा है छः रॉन्ग फिफ्टी सेवन करेक्ट। गलत बात, झूठ बोलिए तो सच बोलिए, सोच समझ करके बोलिए। इतने तो क्वेश्चन भी नहीं थे भाई मेरा वरुण जी, इतने तो क्वेश्चन भी नहीं थे। जल्दी बताइए भाई। वरुण ने कहा है छः गलत थे, फिफ्टी फोर करेक्ट, अब सही है, वेरी गुड। मतलब ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा गलतियों में और कमी लाए और <laughs> चलता है यार वरुण, इतना चलता है भाई मेरा। और सार्थक ने लिखा है, सार्थक तुम्हारे यार कम करेक्ट हैं भाई मेरा, मेहनत करने की ज़रूरत। नीता छः रंग हैं और थोड़ी सी गलतियां कम करें। सपना के साथ गलत हैं। ओफो एजाज, तुमने प्रयास तो किया है, छः गलत हैं, एक आध क्वेश्चन पे आओ, इतनी मेहनत करिए। सिमरन गुड है, और सुधार करो, एक आध गलती पर आइए। और स्नेहल आठ ज़्यादा गलत हैं, गलतियों को सुधारिए। और प्रांजल के चार गलत हैं, प्रांजल और सुधार करिए। और हसन, हाँ वेरी छः गलत हैं, गलतियों को रोकिए, गलतियों को रोकिए, जितना हो सके उतनी गलतियां कम करिए।
और क्वेश्चन कोई भी गलत नहीं है, क्योंकि हम सारे आंसर रीचेक करने के बाद तुम्हें कराते हैं, इसलिए आंसर सारे सही हैं। और गलतियां जितना हो सके उतना कम करिए, गलतियां जितना कम करोगे आगे उतना बढ़ोगे, समझे? तो एक आध गलती तो चलती है, लेकिन वैसे गलतियों में तुम लोगों ने अपनी सुधार किया है, नो डाउट गलतियों में तुम लोगों ने सुधार किया है, इससे तो हम नहीं झुटला सकते हैं। और कल फिर देखते हैं master series, लग जाइए, जुट जाइए। कल मिलेंगे 12 बजे, तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से thank you.